Hello friend, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. बात करेंगे Itc के बारे में, जो कि अब मुझे लगता है कि Itc हाथ में आने वाला बिल्कुल नहीं है। जैसा हमने देखा फ्रेंड्स के पिछले आठ महीनों से Itc हर बार 200 के लेवल से मोमेंटम दिखाता था, आपको पता ही होगा। लेकिन इस बार कुछ बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है चार्ट्स के ऊपर। जी हाँ फ्रेंड्स, जो कि मुझे लगता है कि Itc अब बढ़िया तेज़ी दिखाने का पूरी तरह से दम रखता है। तो जो कुछ मोमेंटम बन रहा है, जो पैटर्न बन रहा है, उसमें काफ़ी कुछ बदलाव देखने को मिल रहा है। तो उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे इस वीडियो के माध्यम से, और नेक्स्ट क्या पॉसिबल लेवल और टारगेट देखने को मिल सकते हैं उसके ऊपर भी डिटेल में डिस्कशन करेंगे। और फ्रेंड्स, शायद आपने देखा होगा कि फ्राइडे के दिन Itc में दबा के खरीदारी भी हुई है। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं एनएसई की वेबसाइट के ऊपर मैंने Itc को सर्च करके रखा है, और यहाँ पे मैं फ्राइडे के दिन के कारोबार की बात करूँ तो तकरीबन हमें ऑलमोस्ट सत्तर पैसे की बढ़ोतरी के साथ क्लोजिंग देखने को मिली, यानी कुछ खास बढ़ोतरी नहीं थी, ऑलमोस्ट फ्लैट मोमेंटम देखने को मिला। प्रीवियस क्लोजिंग की बात करें तो दो सौ नौ रुपये पचहत्तर पैसे पे प्रीवियस क्लोजिंग, ओपनिंग दो सौ नौ रुपये पचहत्तर पैसे, यानी ऑलमोस्ट फ्लैट ओपनिंग देखने को मिली। हाई बनाया दो सौ ग्यारह रुपये पच्चीस पैसे का और लो दो सौ नौ रुपये पचहत्तर पैसे, जहां पे ओपनिंग वहां का ही लो देखने को मिला। और फाइनली क्लोजिंग हमें दो सौ दस रुपये साठ पैसे पे। और डॉलर परसेंटेज की बात करें तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, क्वांटिटी जो ट्रेड हुई वो तकरीबन एक करोड़ दो लाख अट्ठाईस हज़ार शेयर की क्वांटिटी ट्रेड हुई, जिसमें से डबल क्वांटिटी की बात करें फ्रेंड्स तो चौपन लाख पिचासी हज़ार क्वांटिटी डबल क्वांटिटी नज़र आ रही है। डबल परसेंटेज आप देखो फ्रेंड्स, पचपन परसेंट के आसपास के डबल परसेंटेज देखने को मिल रहा है, यानी ज़बरदस्त खरीदारी देखने को मिल रही है। और मुझे लगता है कि कल Itc आपको बड़ी तेज़ी भी दिखाने का पूरी तरह से दम रखता है। हो सकता है कल भी आपको अच्छी तेज़ी देखने को मिल जाए Itc में। तो अब हम देख लेते हैं कि जो कुछ बदलाव देखने को मिल रहा है पिछले आठ महीने में, बहुत ही बढ़िया बदलाव कुछ ही दिनों में देखने को मिला है, तो उसके ऊपर भी आपकी नज़र होनी चाहिए, पता होना चाहिए फ्रेंड्स, अगर आपने Itc में इन्वेस्ट किया है तो। और अगर आप फ्रेश पोजीशन बनाना चाहते हैं तो अब मुझे लगता है कि सही मौका आ चुका है। तो डिटेल में डिस्कशन करते हैं चार्ट्स के ऊपर। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं Itc का चार्ट आप लोगों के सामने है। ये चार्ट मैंने डेली टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे हैं। और यहाँ पे फ्रेंड्स देखा जाए तो क्लियरली आपको समझ में आएगा कि लास्ट आठ महीने से Itc 200 के लेवल से चल रहा था। आप देख सकते हैं बार बार 200 के लेवल पे ही आके रुकता था और यहाँ से ही मोमेंटम दिखाता था। आप देख सकते हैं बार बार इसी लेवल से हमें बड़ी अपमूव देखने को मिलती है और फिर यहाँ से बढ़िया अपमूव दिखाता है 200 के लेवल से और फिर यहाँ पे ही संभलता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन पिछले कुछ दिनों से आप देखोगे तो काफ़ी कुछ बदलाव यहाँ पे मैं देखने को मिला है। मैं चार्ट्स को थोड़ा जूम करता हूँ और जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं Itc को जो 200 के लेवल पे आना था वो यहाँ से आया नहीं फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं इसी लेवल के आसपास से चला 200 के आसपास से और अब मुँह दिखाया 215 बीस तक। फिर यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे जो 200 के लेवल पे आना था वो नहीं आया, यहाँ से अपने दिखाया, फिर यहाँ पे आया नीचे की तरफ, लेकिन 205 के आसपास से अब चलता हुआ हमें Itc नज़र आ रहा है, जो कि 200 के लेवल पे से चलना चाहिए था, वो Itc अब 205 के लेवल से चल रहा है फ्रेंड्स। तो अब एक बात आपको क्लियरली समझ में आई होगी कि अब यहाँ पे जो बदलाव आया है वो ये है फ्रेंड्स कि 200 के लेवल से नहीं चल रहा है, अब यहाँ पे 205 के लेवल के आसपास से Itc चल रहा है। यानी फ्रेंड्स कह सकते हैं कि जो खरीदारी करने के लिए कहीं ना कहीं लोग एग्रेसिव पोजीशन बनाने के लिए Itc में रेडी है। हाँ जी हाँ फ्रेंड्स, जो लोग अब इंतज़ार करते थे 200 के आसपास, अब वो इंतज़ार नहीं कर रहे और अब 205 के आसपास ही पोजीशन बनाने का पसंद कर रहे हैं। यानी फ्रेंड्स कहीं ना कहीं एग्रेसिव पोजीशन बन रही है, बड़े इंस्टीट्यूशन या तो फिर बड़े बायर्स कहीं ना कहीं पोजीशन बनाते हुए हमें Itc में देखने को मिल सकते हैं। और जिस तरह से खरीदारी हो रही है, मुझे लगता है कि अब Itc में बड़ा अपमूव आना चाहिए फ्रेंड्स। लेकिन फिर भी फ्रेंड्स आपको सतर्क रहने की ज़रूरत है। डेफिनेटली पोजीशन बनाइए, लेकिन प्रॉपर एसएल के साथ ही। आप चाहे तो 203 रुपये के एसएल के साथ पोजीशन बना सकते हैं। अगर 208 के आसपास आए फ्रेंड्स तो यहाँ पे आंखें बंद करके पोजीशन बनानी चाहिए। 208, 207 के आसपास 203 रुपये का एसएल लगाना चाहिए। और यहाँ पे आपको जो टारगेट आने वाला है वो 215 का तो इजीली आता ही है टारगेट। हमने बार बार देखा है कि 215, 220 तक तो Itc ऐसे ही मोमेंटम दिखा देता है, जो कि पिछले आठ महीने की अगर हम रेंज की बात करूँ तो 200 से 220 का तो रेंज है ही फ्रेंड्स, जो Itc मोमेंटम दिखा रहा है। 220 से 200 की रेंज के अंदर Itc आठ महीनों से मोमेंटम दिखा रहा है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे अब मुझे लगता है कि बड़ा ब्रेकआउट आने की पूरी तैयारी है, जो कि अब यहाँ पे इन्वेस्टर इंतज़ार करना नहीं चाहते हैं और एग्रेसिव पोजीशन बना रहे हैं फ्रेंड्स। को अलर्ट रहने की ज़रूरत है फ्रेंड्स। अगर पोजीशन है तो डेफिनेटली होल्ड करें और फ्रेश पोजीशन बनाने का अभी भी बढ़िया मौका है। मुझे लगता है कि अब Itc यहाँ से रॉकेट की तरह मोमेंटम दिखा सकता है। इतना बढ़िया कंसोलेशन हो रहा है और ये कंसोलिडेटेड मोमेंटम मुझे लगता है कि ब्रेकआउट की पूरी कगार पे खड़ा हुआ है फ्रेंड्स। तो मैंने जो लेवल आपको सजेस्ट किया उसके ऊपर आप अपना एनालिसिस करें, अपना फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लें, उसके बाद ही किसी भी तरह की कोई पोजीशन बनाइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you again for watching this video.